सबसे पहले एक बाउल ले लिया है एक कब गेहू का अटा ले लेंगे तीन चम्मुष सूजी मिलाएंगे सूजी मिलाने से नस्ता हमारी खस्ता बनेंगे इसी हरादनिया डालेंगे थोरी सी नमाक थोरी सी लालमीच पोड़ा है थोरी सी अजवैन ले लिया है अजवैन को इस तरह से करेश करके डालेंगे अजवैन का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है दो चम्मुष सॉइल डालेंगे अब सबी चीज़ों को mix करेंगे mix कर लिया है अब थुरा-थ्रा पानी डालके डू लगा लेंगे पाणी को ऐक साथ नहीं मिलाना थुरा-थ्रा करेंगे डो लगा लिया है देखे इस तरह से डो लगाना है अब इसको रेश्ट पर रखेंगे तब तक आगे की तैयरी करते हैं गैस पर पैंचर दिया है गैस अन कर दिया है दो चमो सोयल डालेंगे ओयल को गरम होने देंगे ओयल गरम हो गई है अधी चमद जीरा डाल देंगे जीरा चटक ने देंगे जीरा चटक गई है दो हरी मेर्ज थोरी सी अद्रग गिरेट करके लिए बो डालेंगे कुछ सेकेंड के लिए भून लेंगे इस नास्ता में हम प्यास का यूज नहीं कर रहे हैं अगर आप प्यास मशाले के दलना से है तो इस टैंप आज डाल सकते हैं भून लिया है दो बॉइल लालू गिरेट करके लिए बो डालेंगे अब हम कुछ मसाले मिलाएंगे स्वाधन सान नमोक थोड़ी हल्दी पॉडर कलार के लिए फोड़ी सी लाल मेच पॉडर थोड़ी सी धनिया पॉड तोरी सी बरिकटी यह राधनिया मिक्स करेंगे एक मिनिट से घुल लेंगे 좋 SUS आयात झ लिए मसल के चिकना करके लिए लिया है तीन हिस्से में बाट लेंगे एक हिस्सा ले लेंगे गोला करेंगे थोरा सा सोखाटा लगा लेंगे तक कि नीचे चुपके ना अब हम बेल लेंगे रोटी के आकार से थोरा बड़ा वे लेंगे देखे बेल लिया है ना ज़दा मोटा ना ज़दा पतला इस तरह से बेल के लेना है अब इस तरह से साइड में से कट लगा लेंगे फिर इस तरह से काटेंगे सोखाई शेव में काटेंगे अब किनारी को दुबारा बना लेंगे फिर 20 में से काट लगा लेंगे फिर इस तरह से काटेंगे अब हम 4 तरक पानी लगा लेंगे पानी लगाना जरूरी है नहीं तो स्टोपिंग हमारी निकल जाएगी इदर स्टापिंग भी ठंडी हो गई है थोरा सा पोशोन ले लेंगे इस तरह से गोला करेंगे और बीस में रख लेंगे इस तरह से सबी के उपर रख लेंगे सबी के उपर रख लिया है अब इस तरह से हम बंद करेंगे इस तरह से इस तरह से बंद करेंगे पहुती आसाने बनाना इस नस्ता को कोई भी बना सकते है इसको खाने के बाद बच्चे बड़े सब बजार की समोसा कचोरी सब बुल जाएंगे देखे कितनी बड़ीय बनी है इस तरह से हम सभी को रेडी करके ले लेंगे सभी नस्ता को बना के रेडी कर लिया है अब हम गैस पे चलते हैं पहले से ओयल गरम होने के लिए रख दिया है ओयल भी हमारी गरम हो गई है ओयल को मीडियम गरम करना है अब नाश्ता को डालेंगे डाल दिया है इस तरह से हिला देंगे और गयस का फिले मीडियम करके एक साइट सिखने देंगे एक साइट सिख गई है अब हम पलट लेंगे इधर कलार सेंज हो गई है पलट लिया है अब दुसरी साइट भी सिख लें उपर काले पर जाएंगे बनाना जितना असने खाने में उपना TB ही 10 मिनपना नास्ता को घेडि कर सकते हो सुबह शमक1 हल्टीप फूलकी भूपक में बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हो aचानक मेहें मान आ जाए Kṛṣṇa तो भी Πहूं सकते हो इस नास्ता को घाने के इसी तरह से सभी रेट को रेड़ी करके ले लेंगे देखे नाष्टा हमारे रेड़ी है टमाटा सौसँ सार किया है अब खले भी खा सकते हो चाई के साथ खा सकते हो देखे कितनी क्रिस्पी बना है सबसे पहले बाउल ले लिया है एक प्यास को लंबाई साइज में काट लिया है वो डालेंगे थोड़ी सी पत्तागो भी डालेंगे थोड़ी सी गाजर गिरेटकर के लिया वो भी डालेंगे दो हरी मेर्च हैरा धनिया थोड़ी सी अधरप गिरेटकर के लिया वो भी डालेंगे स्वादनोसन नमक डालेंगे दो चम्मस दही डालेंगे अगर दही नहीं खाते है तो इसके जगा निवुकरस डल सकते हो अब सबी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे मिक्स कर लिया है एक कब गेहूं का आठा मिलाएंगे दो चम्मस सूजी मिलाएंगे थोरा तरह पानी डलके बेटर रेडी करेंगे पानी को एक साथ नहीं मिलाना थोरा तरह करके मिलाना है बहुत ही हेल्दी नाश्ता है अगर आपके बच्चे सबजी नहीं खना पसंद करते हैं तो इस तरह से बना के खिलाएंगे बुबरी शौक से खाएंगे और मज़े से खाएंगे मिक्स कर लिया है अब हम मसाले में लाएंगे थोरी सी कुटी ही लाल मिश पॉडर थोरी सी हल्दी पॉडर कलर के लिए थोरी सी धनिया पॉडर अधी चम्मो जीरा पॉडर इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा थोरी सी कुटी ही काले मिश पॉडर थोरी सी कलोंजी डालेंगे इससे देखने में सुन्दर लगेगा और खाने में भी टेस्टी लगेगा सब इसी जो को मिक्स करेंगे एही मसाले से हम नаш्ता को बनाएंगे हो धी कम मसाले में नаш्ता बनके रेडी हो जाते हैं मिक्स कल लिए है आब इसको पास मैं टेश्ट पे रखेंगे नींट बात चेक करेंगे मिक्स कल लेंगे सबजी और सूजी आप तो गई है बेटर हमारी एकदुम कलोंजी डालेंगे देखने में सुन्दर लगेगा अब इसको कवर करके तीन मिनिट पका लेंगे गास का फिले मीडियम करके तीन मिनिट बात शेक करेंगे उपर से ड्राई हो गई है एक चम्मू सोयल इस तरह से फेला लेंगे अब हम पलट लेंगे देखे बड़ी आराम से अलट गयी हैल के से दबा लिए हैब फिर से 3 मिनिट कवर करके पका लेंगे तीन मिनिट बेट शेक करेंगे पलटेंगे है देखेदर भी कलर रेंज हो गई है सफ्छे भड़ेम ही तोड़ा से बढ़ा देंगे अलट कि इस बाथे नहीं झोलेघसा Allez लेट से शेक लेंगे सबजी से भारपूर है, एक बद जरूर ट्राई करिएगा, फिर कमेंट करके बताईएगा आपकी रेसिपी कैसी लगी है, नास्ता हमारी सिख गई है, कलार भी बढ़िया आ गई है, अब हम निकाल लेंगे, इस तरह से सबी नास्ता को रेडी करके लेंगे, देखे नास्ता हम वीडियो को एक लाइक जरूर करती जिएगा, और सनल पर नई हो और इस तरह के आसान नहीं ने रेसिपी देखने के लिए सनल को सब्सक्राइब जरूर करती जिएगा, अब चलिए अगली वीडियो पर मिलते हैं, वाई